नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पे तो जो आज का वीडियो होने वाले वह बहुत ही खास होने वाले फाइली मैं आप लोगं के ले आ चुका हूँ जियो गीगा फाइपर का एक ऑनेस्ट रूली रिव्यू तो गाइ अगर आप पे जियो गीगा फाइप में कुछ प्रॉबलम आता तो कैसे आप कंप्लेंड रेस करोगे तो इस सभी टॉपिक को यहां पर मैं करवर करने वाला हूँ तो इस वीडियो को सुरू से लिगे आन तक देखना लिए कि किसी भी से बिलॉग करते हो जियो गीगा पेले यह नहीं था लिमिटेट स्टी में था बट यह आल्मोस सभी स्टी में आ चुका है तो बिसिकली मैं बिलॉग करता हूँ जारखन जमषेतपूर से तो जो लोग जारखन जमषेतपूर से बिलॉग करते हैं जियो गीगा फाइवर कनेक्शन लेने का सोच रहे हैं या तो भाई इधर बदर घूम फिर रहे हैं पर भी उनका जीओ फाइवर कनेक्शन हो नहीं पा रहा है तो भाई ये वीडियो का आपको बिसिकली देखना है और अगर जारखन से बिलॉंग नहीं करते हैं तो भी आप इस वीडियो को देखो आपको क्या स्टेफ फॉलो करना है करने की और अगर आट जारकंट से बिलॉंग करते होत तो सिंपली यहां पर मैं एक हैल्प लाइन नंबर दे रहा हूं उसमें आपको कॉल करना है और वहां पर आपको customer care से बात करना है and nearest Jio Gigafiver office के बारे में आपको जान करी लेना है वहां पर आपको जाना है और आपको जो भी आपका details है and आपको वहां पर provide करना है and आपका documents बिसिकली लगता है आपका अधार काड लगता है and आपका photo लगता है and पूरा यह पूरा life procedure होता है पूरा हाथो हाथ आपको payment करना रहता है and then आपका जो Jio Fiverr connection है वो आपको मिल जाएगा तो basically Jio Fiverr के connection में आपको यहाँ पर दो options रहते हैं पहला यहाँ पर आपको एक 4K setter box मिलता है और यहाँ पर आपको O&T modem मिलता है option है कि आप setter box ना ले सिर्फ आप एक modem ले और उसको चला है तो जो first option है दोस्तो उसमें आपको 25 रुपे देने पड़ते हैं जिसमें से की 1000 रुपे जो है कि आपको installation charges होता है and जो second वाला है उसमें आपको सिर्फ 15 रुपे देने पड़ेंगे and basically यहाँ पर आपको setter box नहीं मिलेगा note करना इस बात को and दोनों plan में पचीस सो वाले and पंदरा सो वाले अगर आप दोनों लेते हो first time new connection में तो यहाँ पर आपको by default free trial मिलता है 30 days का जो कि आपको 150 Mbps है दोनों में मिलता है and 3300 GB आपको यहाँ पर data मिलता है Mbps upload and download जो कि Jio guarantee करता है and यहाँ पर data के हैसा आप से truly बोला जाता है भर truly नहीं unlimited नहीं है यहाँ पर आपको gapping दिया गया है 3300 GB का and by 3300 GB बहुत होता है मतलब यार एक normal इंसान के लिए तो बहुत है चलिए ठीक है पर आप अगर setter box वाले plan को choose करते है जो कि 2500 वाला है यहाँ पर आपको 11 OTA app मिलते है जिसमें कि आपको hotstar से लेके alt बाला जी z, sony, boot and बहुत सरे ऐसे alt बाला जी बहुत सरे option इसमें आपको यहाँ पर app मिल जाएंगे जो कि 1500 वाले में आपको नहीं मिलते है क्योंकि इसमें अपने को setter box में नहीं मिल रहा है यहाँ पर आप सिर्व net चला सकते है and basically आप एक आपका जो PNT नमबर आपको मिलेगा उससे आप call कर सकते है दोनों में आपको calling facility free मिलता है यह बात आप जान ले जो कि unlimited voice call ठीक है तो जो यह आपको plan मिल रहा है 150 MBPS का यह आपका 99 का plan है जो कि GST लगा कि 1170 रुपए के आसपस आपका पढ़ता है ठीक है तो दोनों में यह plan मिलता है आपको and after that भाई अब यह question आता है कि after that मेरे को कौन सा plan लेना चाहिए यहाँ पर आपको बहुत सारे plans मिलते है for example यहाँ पर आपको 399 से आपका इसका basic plan चालू हो चाहिए तो कि 30 MBPS का है upload and download यहाँ पर आपको 30 MBPS मिलेगा and उससे जादा एक और आपको plan मिलेगा 100 MBPS का जिसको आपको 699 पढ़ेगा and GST इसका अलग से and जो आपका जो बेस जो आप एक normal plan बोल सकते हो जिसमें कि आपका setup box पर आपका run करेगा जो कि यह 99 का जो कि आपको 1170 रुपए के असपास पढ़ेगे जिसमें कि आपको 14 आप मिलेंगे OTI app जिसमें कि आप अराम से जो भी आपको जो subscription मिलेगा आप फ्री में जो भी movies देख सकते हो बट याद रखना कि 399 and 699 में आपका जो setup box है वो OTI app उसमें आप utilize नहीं कर पाऊंगे उसमें आपको नहीं मिलेगा और बाकी इसका plan जो है दूस्तों 1500 रुपए से लेके आपका 8000 तक का plan है जो कि 300 Mbps से लेके 30 Mbps में आपको कोई OTI app का support नहीं मिलता है यहाँ पर आपको unlimited voice calling मिलता है and वही 100 Mbps में भी plan में ये rule follow होता है बाकी जैसी आप 99 का plan से लेके 8500 तक के plan में जाते हो तो इसमें आपको OTI app का subscription मिलता है तो basically यह हो गई plans की बाते है पर होगे plans की बाते है अब हम चलते हैं कि भाया हमको नया fiber connection काई से मिलेगा ठीक है क्या procedure है कैसे करना है and कहां से हमको contact करना है और अगर आप जमशेतपुर से belong करते हो it's mean आप जमशेतपुर में किसी भी कोने में रहते हो पासवान भाई से आप बात करो भाई वो असेस्टन मेनजर है जियो में बहुत ही helpful nature है मतलब recently अभी क्या हुआ था कि मेरे जो जियो गीगा फाइबर का जो वायर है किसी ने cut कर दिया था और विकी भाई ने मेरा मतलब अल्मूंस आपको एक जीओ के हल्प्लाइन में फोन करना है वहाँ पर आपको अपना प्रॉब्लम बताना है दो सी तीन घंटे के अंदर जो आपका प्रॉब्लम है वो बहुत ही सुपरियर है अब बात रही किया मेरे एरिया में जीओ फाइवर का कनेक्शन 4K setter box मिला है अपने को setter box में किया मिलता है अपने को setter box मिलता है अपने को HDMI port हमारा power cable हैala here आपको voice command रहे m dai जो कि आपको setter box में ही include होता है इस box पे ठीक है और तो कुछ मिलता नहीं है मैरा dual band router जो कsınız से लेकर 5GHz सब्सक्राइक का सपोर्ट करता बहुत ही lightweight router है दोस्तों and router में basically अपने को यहां पर जिसी देख सकते हैं 4 land cable निलते हैं और यहां पर अपने को power cable मिलता है और यह रहा इसका land cable और यह अपना यह अपना आपना सायद दोस्तो टेलिफोन cable है अगर आपके पास land line cable है तो उससे आप connect कर सकते हो तो वेल गैस यह हमार राउटर है डुवल बैंड राउटर है जियो गीगा फाइवर का तो जब आप फर्स टाइम इसे लोग यह तो यह इस तरह से रेड ब्लिंग करेगा दो से तीर मिट तक रेड ब्लिंग करेगा तो जैसी भाईया लोग यहाँ पर कुछ कोड्स रहते हैं और वह मेरे को पता नहीं बट भाईया लोग बोलें कुछ अपडेट लेते हैं और गाइस जिसकी देख सकते हैं अपना जियो गीगा फाइवर का पतला तार आया हुआ है I think यह सिंगल कोर का तार है तो यह मिलता है अपने को पर अपने को चार लैंड पोर्ट मिलते हैं यह साइज राउटर का आपको दिख रहा है बहुत ही लाइट लाइट वेट लगी हुई है उसके लिए मैं आफ ही चाहता हूं आपको यही मिलता है जियो गीगा फाइवर में आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस दिखेगा जब आप अपना सेटर वाक्स क अपको यहापका पॉइस कमांड यहां पर आपको मिलता है जो आपकी आपका इसे और राउटर का वाइट करके रखा हुआ है तो मैंने आले से यहां पर करनेट करके रखा हुआ है क्या क्या मिलता है वह तो आप क से प्राइब कुछ आपसे हैं अ ऐसमें कैंड आप प्र हैं यूट्मध समय्ट आपधा है उसमीं के ओछ धृर्ण इनिंट्रॉल पर और 1400 के आसपास वाला प्लान लेते हो तो उसमें Amazon Prime मिल जाता है तो बेसिकली वूट, केट्स, होस्टार, और भी आपको यहां पर प्लान से वो सब मिल जाते हैं MX Player, Zio News, Woot, Sony Leaf, तो यह सब आपको इसमें फ्री मिलता है इसमें आपको voice command भी दिया हुआ है, तो simply हमें voice command को देखता हूँ यार कैसा काम कर रहा है Open the YouTube Open YouTube तो कुछ इस तरह से आपको यार दिखता है तो यहां पर अपन as a guest login करते हैं OK में क्लिक करना है So basically यह जीसी देख सकते हैं यहां पर आपको यह arrow मिलता है यहां से आपको आपका right जाएगा and यहां से आपका left जाएगा Up down के लिए यहां पर है and यहां पर आपको OK का button यह जैसी तो गई जीसी आप देख सकते हैं OK का button से आप OK करके कुछ भी प्ले कर सकते हो आपकी एक नॉर्मल टीवी रिमोट जैसा है दोस्तों और कुछ ज़दा है या नहीं तो simply अपन अपना चैनल सर्ज करते हैं Technology platform Here is what I found for Technology platform जो खुल चुका है वीडियो तो मैं कोई वीडियो प्ले करके देखता हूं and सभी HD quality में है यार बिसिकली मैं इसे ही ले लेता हूं OK तो गाई इसी की रेख सकते हैं Full HD में चल रहा है यह and मेरे कोई buffer उफर देखने का नहीं मिल रहा है तो यहां पर आप इसी तरह अपने यार देखो सेटर वोक्स को अपरेट कर सकते हो बाकी बहुत सिंपल नॉर्मल रिमोट टाइप का है तो यह राज सेटर वोक्स का रिव्यू आपर मैं उकला खुल लेता हूं Speed Test तो अभी मैं Land सेपको टेस्ट करके दिखा रहा हूं कि Land में मेरे को कितना Speed मिलता है आपर मैं Speed Test को on करता हूं तो यहां पर मेरे को पिंग मिल रहा है वो 28 का मिल रहा है जैसी कि देख सकते ही मेरे जो Downloading Speed है वो Approx 130-140 टेच करता है अल्मस्ट Okay जो मेरा Downloading Speed है वो 142.46 बहुत ही अच्छा है यार Loading Speed है दोस्तो वो 134 Mbps मिल रहा है तो यह fluctuate होते रहता है मतलब यह आपका 130 से अपर ही Speed आपको देगा Land में And basically जब आप इसे Wi-Fi के through यूस करोगे तो भी मैं Wi-Fi का भी टेस्ट आपको दिखाने वाला हूं पर मैं अपने Single Band से Connect हो चुका है जो कि 2.4 GHz का है तो मैं इसके आपको Speed दिखा दू And यह मेरा जो 5 GHz वाला जो है मेरा Dual Band वाला तो इसका में Speed दिखाऊंगो तो पहले मैं इसका में दिखा दू तो चलिए हम उकला खोल ले तयार जो के लिए वही Speed Test दिखाता है जो के लिए Speed Test पे चलते हैं And यहां पर अपन गो में क्लिक करते हैं So यहां भी अपने Approx 28 MHz दिखा रहा है तो यहां आप देख सकते हैं यहां पर मेरे को Downloading Speed 71.6 Mbps मिल रहा है And uploading 105 चल रहा है तो ऐसी यह fluctuate होते रहता है तो अगर आप Wi-Fi से यूज कर हुए 2.4 GHz से तो आपको इतना ही मिलेगा And आप सभी को पता है कि Wi-Fi में Speed थोड़ा अपने को कम मिलता है Compared to Land Cable तो अब हम connect कर लेते हैं अपने 5 GHz वाले बैंड को Simply आपको यहां पर connect में मैं क्लिक कर लेता हूँ जिसी कि आप देख सकते हैं And चली आप हम Speed Test करके देखते हैं कि अपने को कितना Speed मिल रहा है यहां server find कर लेते सबसे पहले तो चली हम Go में क्लिक करते हैं जिसी कि आप देख सकते हैं यहां पर जो हमारा 5 GHz वाले बैंड है उसमें अपने को 143 Mbps & 131 Mbps का Speed मिलता है जो कि बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बैंड से जो हमारा Single Band है उससे तो बहुत ही अच्छा है तो आपको डाउनलोड टेस्ट करके दिखाने वाला हूं कि अपन जब गेम डाउनलोड या किसी भी फाइल्स को डाउनलोड करते हैं जियो फाइवर से तो अपने को क्या Speed मिलता है तो सब्सक्राइब डाउनलोड पे क्लिक करते हैं यह मेरा Website दोस्तों यहां पर आपको Free PC Games मिलते हैं यह बात आप ध्यान में रखना तो मैं अपने सर्वर से डाउनलोड कर लेता हूं तो यहां से मैं Part 1 को डाउनलोड करता हूं तो यहां से मैं डाउनलोड को स्टार्ट कर लेता हूं जो जिसी की देख सकते हैं जो मेरा 2GB का फाईल है वो अपरोक्स मेरा 5 मिनिट के आसपास डाउनलोड हो रहा है यहां पर मेरेको अभी अपरोक्स 80 Mbps का MB per second का स्पीड मिल रहा है यहां पर आपको बहुत सरी PC गेंफ मिलेंगे फ्री में यहां पर आप चेकाउट कर सकते हूं अब हम आते ही यूटूब पर कि अगर हम वीडियो को अपलोड करते हैं तो भाई अपना जो वीडियो हो कितनी मिनिट या कितनी सेकंड में हो जाएगा हम जो फाइली मैं आपर एक टेस्ट वीडियो ले लेता हूं यहां पर मैं टेस्ट वीडियो लेता हूं ऊके तो इसे मैं अपलोड करता हूं यह अप्रक्स आपका 500विं असनफ बास का वीडियो है जो जिसी देख सकते है हैं यहां पर मेरे को अप्र código लग रहаться है 35 अप्लोड हो गया है और अगर आप 4K में वीडियो अप्लोड करते हो 5-6GB में तो अप्राक्स आपका 2-3 मिनिट के अंदर वो वीडियो अप्लोड हो गया है यहां पर मैंने आपको लाइव दिखा दिया डाउनलोड स्पीड और यह आपका अप्लोडिंग स्पीड तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि जियो फाइवर का जो स्पीड है वो आपको कितना ओसम मिलने वाला है तो बहुत साही लोग यह सवाल उठाते ही कि अपने को स सबी इंफॉर्मेशन आपको बता दिया है कि आपको क्या मिलने वाला है और क्या नहीं मिलने वाला है तो वाल गैसे कमेंट करना कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हो मतलब जियो गीगा फाइवर से रेलेटेड कौन सा प्लैन के ऊपर मैं वीडियो करते हैं खासकर मैं फिंसर ठैंक्स बोलना चाहूंगा को हमारे अभीजी सर और रभी सर नीरज भाईया अल्फुल निचर के आदमी है यार कसम से बताऊं तो इन सभी का मैं धन्यवाद कहना चाहूंगा कि आज की वीडियो बस इतना ही था अगर आप जमशेदपूर से बि चरचा ना अने दिन वह आपको पता देंगे कि आपके नीरिस एरिया में जी होगी कर अब तक आजाएगा तो पस दोस्तों आज की वीडियो फेसे पन सब्सक्राइब करो आफो एन हातो अपने फ्रेंश कर उसे अक अखोर घॉन बड़ी वारों ख्यार लगने तब तक लिए जय ही जय भारत